हेलो एबरीबडी मेरा नम है आशी शुराब देख रहे हैं टीस्टू इस चैनल आज के इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा फिल सीरीज ऑप्शन के बारे में देखिए मैं इसे एकसल का चुपर रुस्तम ऑप्शन कहूंगा क्योंकि बहुत सारे लोग शायद इसके बारे म मैं हो या कोई वीक टेयों कोई यहरो कोई मन्त हो यानि किसी भी तरह के कि लिस्ट यार किसी भी तरह कि अगर आपको सिरीज बनानी है तो आपको यूज़ करना होगा फिल सीरीज ऑप्शन जोब का काम कर देगा बहुत ही जादा अससान सूब प्रैक्टिकल सीखने के सीरीज ऑप्शन अपने डेटा पर आ गये हैं सबसे पहले मैं आपको बता दो कि ऑप्शन आपको मिलता कहां पर है तो देखिए आपको होम टैब में जाना है उसके बाद लास्ट में जाएंगे तो आपको फिल दिखाई देगा इस फिल पे क्लिक किजे और यहां पर आपक मतलब है सिर्फ एक रो हरो नंकि रो वाइस अगर आपको डेटा का सीर्यस बनाना चाहते हैं तो वह अगर आपने रो सॉलेक्ट है तो ऊकियो में रो कम अच comments Raw वाइज आएगी तो यह आपको क्लियर है इसके बाद हमें आते हैं टाइप में तो देखें डिफॉल्ट में लीनियर सेलेक्ट हो रखा होता है लीनियर मतलब आपका एडिशन आपको जैसे कि माली एक से दस्तक चाहिए और आपको एडिशन कराना है वन टू थी तो आप लीन इस तरीके से एक सीरीज बनती चले आएगी इसके बाद मैं आटो फिल पर आता हूं और यहां पर आपको एक सीरीज बन गया आजाएगी और यह मुस्ली कस्टम लिस्त के लिए यूज होता है तो इसके बाद आते हैं देट पर इंपोर्टेंट है जैसे में डेट ओपन कर हो तो देखे यह option हमारे open हो गए है data unit की तो फर्स्त वाला है डे में क्या होता है कि आपके एक दो दिन add होते रहेंगे अगर आप यूज करते हैं वीक टी में आपके सिर्फ वही डेट एड होंगे जो वीक डेज में आते हो ना कि वीकेंड के, वीकेंड आटोमेटिकली हमारे हट जाएंगे, और मन्त में क्या होगा कि आपके जो डेट है वो सेम रहेगे, लेकिन जो मन्त है वो चेंज होता रहेगा, आप अपनी मर्जी से चाहें मन्त आपको एड करवा सकते हैं, सेम उसी तरी के एयर है, इसमें डेट और मन्त सेम रहेगा, लेकिन एयर चेंज होता रहेगा, यहाँ पर सिर्फ वेल्यू यहाँ पर मतलब है कि आप कितना वेल्यू बढ़ाने चाहते हैं, आप एक करना चाहते हैं, दो करना चाहते हैं तीन करना चाहते हैं तो उतने ही एड कराता रहेगा और स्टॉप वैल्यू आप एक मैक्सिमुम लिमिट यहां पर एंटर करा देंगे कि आपको सिर्फ वर सिर्फ यहीं तक नमबर चाहिए तो यह तो हो गई हमारी अपनी ठीकल बाते अब हम प्रैक्टिकल करते हैं तो को मैंने प्लिइवा याद स्टेप याद कर से यहां पे तो मैंने याद रखें आप सिर्फ यहां पर पार प्लिइव रहें हैं वैज मने यहां यू प्लिए आप यूह शानर तरता ओकी अलमें वा Бली रखी हैं पॉन पर ऊड़ यूर्प्लियू हो और प्लिए निकिकल को सेवन तक एक सीरीज बनके आए तो मैं इसको करता हूं फिर देखते क्या होता है तो देखिए 1234567 की एक लिस्ट बनके आ गई है आप पे तो यह कितना एजी था तो उसी तरीके से वह रोज का ग्रो टाइप देख लेते हैं तो आप देखिए मैं इस तरीक को सलेक कर लेता हू क्या होँ और इसको शौक कट है वह ओल एक एक एफ एस तो देखिए इसका स्सेजए एक और है अगर आप सीरीज ब्रीडि घंध रहे है उपन करना चाहते हैं तो देखिए तो दीखिए रव में क्लिन हों टाइप की बात करना हूं तो ग्रोग में मौल्टिबिकाशन होती रहेगी तो देखें यहां पर 3 है और मैं चाहतों कि यह 3 सही इंटू होता रहा है बार-बार और यह कब तक इंटू होता रहे है जब तक की वैल्यू 25 तक आ जाए ठीक है यानि कि 2500 से कम तक जब तक वैल्यू चलती रहेगी यह एड होता रहेगा तो मैं इसे वहीं करता हूँ है इसके बाद हम क्या करेंगे कोलं की बात करते हैं तो इसके बाद मैं कौल्म टाइप सेलेक कर लेता हूं और प्रेस करता हूं औख एच एफ आई एस तो जहां पर हमारा रूत हम उसके जाख रजुब कर देंगे अब मैं कॉलम की सिरीज बनानी है लीने टाइप हम ऐसी दावनित देते हैं और यहां पर हम एक क्या करते हैं इसको कर देते हैं टू ठीक है और स्टॉप वेल्यूम कर देते हैं 13 तो इसका मतलब में माल लिजया में यहाप एक और वेल्यू लानी है 1357 की तो इसलिए मैंने स्टेप वेल्यू 2 दे दिया जिससे की 1 और प्लस 2 3 आ जाए फिर 3 और प्लस 2 5 आ जाए और यह कब तक चलेगा जब तक यह 13 न हो है तो मैं इसे कर देता हूं ओके तो देखिए इसने सब में दो-दो एड कर रहे हैं तब तक जब तक क्या आंसर हमारा 30 न हो गया हो तो यह था कॉलम लिनियर टाइप अब मैं ग्रोट टाइप की बात करता हूं कॉलम में तो ऑल्ट एच एफ आई एस तो यहां कॉलम सेलेक कर लेता हूं और यहां पर ग्रोट सेलेक्ट कर लेता हूं मैं ठीक है और इसको मैं क्या करता हूं यहां पर टू देता हूं तो यह तो से टू करेगा तो फोर आएगा फोर से टू करेगा तो एट आएगा मैं इसकी स्टॉप वैल्यू देता हूं देट सो तक जब तक यह इ see pigu 32 तो इस तरही के से कॉलम का भी हमने सीख लिया ओटो कि ऐते की आपको क्या पड़ता है डेट से पहले यहां पे मैंने एक डेडिया और क्यों तो देखिए मैं सेलेक करने हो कॉलम और कि इसमें आपको ऑप्षन कर б å चुनन सब्सक्रम करना पड़ता है यहां के अलावा है जैसे कि डेट लिखी है या कुछ भी है यह रहा है आपको इसमें सेलेक्शन बहुत जरूर है कि आपको कहां तक चाहिए क्योंकि अगर आपको कोई टाइप करने के लिए तो यार वह थोड़ा टाइम कंजूमिंग होता है ठीक है तो मैं प्रेस करता हूं ओल्ट ह फ ऐस पॉलम सेलेक्ट है मैं और फिल सिलेक्ट करता हूं तो देंके जहां तक मेरा सेलेक्शन है उसके बाद यह दे एड होता चला जाएगा तो मैं ओके करता हूं अधि की सेटेड़े संडे मुंडे और यहां पर मैं आटो फिल सेलेक्ट करता हूं कॉलम अल्यटे सेलेक्ट है तो अब मैं कर रहा हूं तो फेब्रेरी मार्च एपरेल मही जून जुराई अपने अपने एड्ड हो गया है अब देखते हैं डेट और उसका जो टाइप है वो डे टाइप ओके तो देखिए इसमें डेट करेंगे तो एक डेट मैंने यहां पर डालती है 17 फैब 2018 और मैंने आपको कहा है कि डेट और अपना जो ऑटो फिल के लिए जो ऑप्शन है जो बड़े-बड़े टेक्स होते हैं उसके लिए आपको सेलेक्शन करना बढ़ेगा तो आप सेलेक्ट करें और यह अपना फिल में जाके सीरीज पर जाए ठीक है आप सीरीज पर गए तो यह हम अपना डेट पर कर रहे हैं और कर रहे हैं कॉलम वाइस तो कॉलम सेलेक्ट है हमारा डेट सेलेक्ट है और हमने करता रहेगा और यह कब तक चलेगा जहां तक हमारा यह सेलेक्शन है इस टॉप वैल्यू नहीं देंगे क्योंकि डेट लिखना थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है तो मैं करता हूं तो देखिए इसने हर डे में तीन तीन डे प्लस कर दिया जहां तक हमारा सेलेक्श है तो वह सेलेक्श तो होगा नहीं तो मैं इसको एक ही रहन देता हूं और स्टाफ वैल्यू मैं कुछ नहीं डालता और करता हूं ओके तो देखिए 16 के बाद 17 18 नहीं दिया है क्योंकि वह वीकेंड है मिरको सिर्फ वीडे ही टाइप कराने यह तब यूज होता है जब आप किसी के अटेंडेंस वकिरा मिंटेन करते हैं पुरा डेटा बनाते हैं तो उसके लिए बहुत होता है कि आपको सिर्फ वीडे चाहिए ओके तो इसने उसी तरीके से यह देखिए 23 के बाद 24 25 नहीं दिया है क्योंकि वह भी अपने आप में वीकेंड है इसके बाद मन्त कर लेंगे करेंगे अब यहां पर मन्त कर देते हैं तो जैसे 17 यहां पर लिखा हुआ है हम चाहते हैं कि इसमें दो महीने एड होते रहें जहां तक हमारा सेलेक्षन है तो मैं ऐसे करता हूं कि देखिए डेट वही है लेकिन फैब के बाद एप्रेल आगया है मार्च हड़ गया है अप्रेल के बाद फिर मैं जून जून जुलाई अगस्त अगस्त आ गया है कि बाद स्प्टेंबर पांच-पांच साल बढ़के आएं और में जो कुछ नहीं रखेंगे यह हमारा पूरा जहां तक सेलेक्शन होगा वहां पर एड होगा मैं कर देता हूं तो देखें आप यहां पर पांच-पांच साल की वेल्यू एड होती है यह देट और मन्त हमारा सेम है बस एयर हमारा चेंज हो रहा है तो देखें सिरीज जो ऑप्शन है यह यूज हमारा कम होता है लेकिन एक एक्सल में आपको एक्सपर्ट होने के लिए यह सब चीजे आनी चाहिए यह चोटी चीज नहीं है मैं आपको बता रहा हूं जो बड़े डेटा पर काम करते हैं वो लोग इसे बहुत ज्यादा यूज करते हैं तो इसको आप सीखें देखें और करें जहां पर भी आपको दिक्कत है आप इस वीडियो को देखें अगर आपको कोई इमेल आइडी जरूर लिग दें मैं यह फाइल आपके साथ शेयर कर दूँगा और अभी तक के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए स्टेट यूनियर में बाइट टेक केर अपना ख्याल रखें आपने परिवार का भी